ये किस चीज की दाल है भैया? भैया भैया ये दाल किस चीज की है?
ये उड़द।
उड़द। अच्छा, एक और दाल है ना इसमें,
ये तो है उड़द,
सारी उड़द है। ये है मशीन। मौसा जी क्या होगा इस मशीन से?
इसमें दाल पीसेंगे।
सारी दाल पिसाई जाएंगी है ना?
तीन मशीन लगी है।
एक ही मशीन ये है, नेक्स्ट ये वाली मशीन है।
ये लड्डू और मिठाई आ गई, मिठाई भी आ गई, चावल भी आ गया।
ये मशीन को पहले पिठाई लगाएंगे।
हाँ।
अच्छा। सो बेसिकली अब बनाया जाएगा पहाड़ियों का खास पकवान यानी कि urad daal ke pakode, जो कि बहुत ही शुभ होते हैं शादी ब्याह में बनाने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ मशीन्स जो होती हैं, मिक्सर है, इन पर पिठाई लगाई जा रही है जो कि एक तिलक होता है। उसके बाद जो है दाल पीसने का काम शुरू किया जाएगा। ये क्या लगा रहे हैं वंश?
क्या मशीन मिठाई लगा रहे हैं, मिठाई दे रहे हैं।
क्या लगा रहे हैं? पिठाई। हाँ। सो, इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता दूं कि गढ़वाली रीति रिवाज में शादी में पकोड़े बनाने की एक रस्म होती है और पहाड़ में urad daal ke pakode हर एक शादी ब्याह और मंगल कामों में पकाए जाते हैं। पहाड़ियों का ये बहुत ही स्पेशल पकवान होता है जिसे हर एक शुभ काम को शुरू करने से पहले तैयार किए जाते हैं। तो मिक्सर्स को पिठाई लगाई जा चुकी है जिसमें दाल पीसी जाएगी और अब परिवार के सभी सदस्यों को पिठाई लगाई जाएगी और उसके बाद दाल पीसने का काम शुरू किया जाएगा। और यहाँ पे बनेंगे पकोड़े। तो हर एक तरीके के मंगल कार्य, चाहे शादी हो या फिर किसी शुभ कार्य की शुरुआत हो या फिर कोई पर्व हो, urad daal ke पकोड़ों को बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है और इस तरीके से दाल को पीसा जाता है। तो दाल पीसने का काम हो चुका है शुरू। स्माइल।
Bye bye.
ये जो है शादी की सबसे पहले मंगल चीज है ये।
हाँ जी।
ये गढ़वाल की भाषा में इनको पकौड़े कहा जाते हैं।
जी।
पहली शादी इसी की पूजा होती है।
जी।
और ये जो है धुली हुई दाल और काले दाल के पकौड़े बनाए जाते हैं और सबसे पहले इसी से पूजा होती है।
हाँ। हाँ जी।
ये गढ़वाल का पहला इतिहास है।
जी। मम्मी सिर्फ घुमा रही है, दाल तो निकल नहीं रही उसमें से।
दबाना पड़ेगा उसको।
तो सबसे पहले मैंने आपको बताया इन पकोड़ों का महत्व क्या है पहाड़ों में, और अब मैं बताऊंगी इन पकोड़ों की रेसिपी। तो सबसे पहले उड़द की दाल को कम से कम बारह से तेरह घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दें। Then दाल को पानी से अलग कर लें। इसके बाद मिक्सर पर दाल को पीसने का काम करना है। उसके बाद धनिया हरी मिर्च को भी मिक्सर में अच्छे से बारीक पीस लें और उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डालें। फिर कढ़ाई में सरसों का तेल गर्म कर लें। इसके आगे आपको दाल के पकोड़ों को ये वाली शेप देनी है, क्योंकि ये वाली जो शेप होती है वो पारंपरिक आकार है, इसीलिए पहाड़ी लोग इन पकोड़ों को यही वाली शेप देते हैं। सो काफ़ी इजी है इन पकोड़ों को बनाना। और पकोड़ों पर भीगी उंगली से आप काले तिल लगा दें, उसके बाद then in पकोड़ों को फ्राई करें और इंजॉय करें ये टेस्टी पकोड़े। सो ये मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर करी। अगर आप कभी घर में बनाना चाहें इन पकोड़ों को तो आप बना सकते हैं।
अभी बन गया बस नहीं मिलेगी।
ये सच्ची है मार ये काम कर ला मैं ली बोल तो भगाई
कौन
गाड़ी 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 करना वही
नहीं
हाँ हाँ तो मार खानी मेरी। हाँ
सो, आज है डे थ्री और आज के दिन हम जा रहे हैं chamba और tehri Dam. तो ज़्यादा लोग नहीं जा रहे, मैं और प्रकाश जा रहे हैं बाइक से। तो आज हम आपको घुमाने वाले हैं tehri Dam और chamba market. तो जल्दी से चलते हैं। ये रही हमारी बाइक, ये हमारे भाई। और chamba जाने के लिए, tehri Dam जाने के लिए हमारा सफ़र हो चुका है शुरू। मौसम बहुत ज़्यादा प्यारा हो रहा है, तो देखते हैं कितनी देर में पहुंचते हैं। अभी I think साढ़े नौ से दस बज रहे हैं।
देखो थोड़ी गाड़ी
हाँ, रास्ता थोड़ा सा यहाँ पे आ,
रास्ता थोड़ा वैसा है।
कच्चा रास्ता है, पतला रास्ता है, थोड़ा मुश्किल है बाइक चलाने में, लेकिन ये हैवी ड्राइवर है हमारे प्रकाश बाबा।
क्या अब निकल गया,
अच्छा, ये मुश्किल रास्ता था ना पीछे।
अब सही है।
हाँ, अभी प्लेन हो जाएगा थोड़ा।
और ये है धारा। हेलो, ये जय माता दी। भाई साहब फुल एडवेंचर।
बट हमारे पास एडवेंचर बाइक नहीं है।
हाँ, सो फाइनली घर से गांव के मेन गेट पर हम आ चुके हैं और कैसे कैसे रास्ते हैं वो आप देख चुके हैं। और बाइक से उन रास्तों से आना थोड़ा सा एडवेंचरस था।
हाँ
क्या मजे आ रहे हैं यार बाइक पे, गाड़ी में नहीं है मजे,
नहीं, बंद गाड़ी में नहीं है ना, खुला है, खुला है ना।
है ना। तो सबसे पहले हम जाएंगे chamba market और उसके बाद आते समय हम tehri Dam जाएंगे, क्योंकि यहाँ से chamba कितना किलोमीटर होगा?
ये हमारा लोकल मार्केट है, ठीक है। कहाँ chamba? chamba यहाँ से चालीस किलोमीटर।
चालीस किलोमीटर है इछोनी गांव से जहाँ हम रहते हैं।
और ये हमारा लोकल मार्केट है।
और ये लोकल मार्केट है, आप देख सकते हैं।
तो
और tehri Dam कितना किलोमीटर है?
tehri Dam है वहाँ से पंद्रह किलोमीटर।
पंद्रह किलोमीटर। तो सबसे पहले दूर हम चले जाएंगे, यानी कि chamba market चले जाएंगे। आपको मार्केट दिखा दूंगी मैं सारी, एक्सप्लोर करेंगे मार्केट को। और आते वक्त हम tehri Dam जाएंगे और देखेंगे खूबसूरत नज़ारे tehri Dam से। बहुत ही ज़्यादा अच्छी जगह है tehri Dam, बहुत दूर दूर से लोग आते हैं घूमने के लिए। आ, मैं तीन बार आ चुकी हूँ गाँव, लेकिन मैं एक बार भी tehri Dam ने मैंने विजिट नहीं किया, एक्सप्लोर नहीं किया। तो आज प्रकाश भैया की कृपा से हम घूमेंगे chamba market और tehri Dam.
ये एन एच थर्टी फोर है, ये चारों धाम को जोड़ता है।
अच्छा,
गंगोत्री हो गया, यमुनोत्री हो गया, आपका केदारनाथ हो गया, बद्रीनाथ हो गया।
हाँ हाँ हाँ। सो बेसिकली हमने प्लान किया था chamba market और tehri Dam जाने का, लेकिन जाते जाते थोड़ा सा प्लान जो है वो बदल गया और उसके बाद हमने इनके साथ साथ कोटी कॉलोनी, tehri Dam ब्रिज और डोबरा चांटी ब्रिज भी कवर किया। सो ये सारी चीज़ें हम आपको एक वीडियो में तो दिखा नहीं सकते, तो इस वाले एपिसोड के दो पार्ट्स होंगे और दो पार्ट्स में ये सारी चीज़ें हम आपको एक्सप्लोर कराएंगे। अभी दस बज रहे हैं भाई, तो कितने बजे तक chamba पहुंच जाएंगे हम?
हम पहुंच जाएंगे ग्यारह बज के दस मिनट तक,
अच्छा, मतलब एक घंटा लग जाएगा।
एक घंटा लगेगा।
ठीक है, हमें रास्ते में जाते हुए tehri Dam दिखेगी वैसे?
tehri Dam नहीं दिखेगा, लेकिन हमें डोबरा चांटीपुल जरूर दिखेगा।
अच्छा अच्छा, डोबरा चांटी। अच्छा, जहाँ पे लाइट्स वगैरह का पूरा वो होता है ना।
बिल्कुल, जी जी जी।
हाँ, लास्ट लास्ट टाइम मैं गई थी, लेकिन उस टाइम मैं व्लॉगिंग नहीं करती थी तो मैं वीडियो नहीं बना पाई, लेकिन हाँ आपको एक झलक ज़रूर दिखा दूंगी।
कौन सी बाइक पे चल रहे हैं वैसे?
ये ग्लैमर है।
ग्लैमर। अच्छा, अभी रत्नो आने वाला है, मेरा ससुराल आने वाला है, तो आपको मैं रास्ते में दिखाऊंगी मेरा ससुराल का है।
हाँ,
और क्या मजे आ रहे हैं ना बाइक में पहाड़ों में घूमने में, ये चीज हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते, मतलब मैं आपको बता नहीं सकती, मजे बढ़िया आ रहे हैं। ये हमारा गांव है, ये रत्नो गांव।
ये रोड करते हैं आते
कौन सी सड़क जाती है?
ये वाली
अच्छा, ये जाती है मेरे ससुराल के लिए सड़क, कच्ची अभी बन रही है।
अभी कच्ची है।
<laughs> यहाँ बीच रास्ते में आप देख सकते हैं, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, इसीलिए थोड़ा हम रुक गए हैं।
कंस्ट्रक्शन का काम
ये रास्ता बंद कर रखा है यहाँ पे। कितना टाइम लग जाएगा भाई?
पाँच दस मिनट रुकेंगे,
हाँ, पाँच दस मिनट बाद हम यहाँ से निकल जाएंगे। यहाँ पे सारी गाड़ियाँ रुकी हुई हैं। एंड ये हम गुजरे रति देवता जी के मंदिर के सामने से। कल हम दर्शन के लिए गए थे रति देवता के और मैंने व्लॉग बनाया था। उस व्लॉग में मैंने बताया कौन थे रति देवता और क्या मान्यता है इस मंदिर की। तो अगर आपने व्लॉग नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप व्लॉग जरूर देखें। आधा घंटा में ऑलमोस्ट हो चुका है ना बाइक पे, आधा घंटा और लगेगा और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे क्या
आधा घंटा हो गया। हाँ, chamba market के बाद जाएंगे हम
chamba market. बहुत ही फेमस मार्केट है, आपको वहाँ पे हर एक चीज मिल जाएगी और काफी नाम है chamba market का। मैंने दूर से देखी आते जाते, बट मैंने कभी रुक के मैंने एक्सप्लोर नहीं किया, तो आज मौका मिला है।
बूंदें आ गई, बारिश की बूंदें आ गई।
हाँ, ओहो, बूंदा बूंदाबांदी शुरू हो गई, विद्रोह करो विद्रोह। अभी बारिश हो गई है शुरू, तो मैं सोच रही हूँ रेनकोट पहन लूँ। मेरा भाई मेरे लिए रेनकोट लेकर आया है।
ये बहुत पुराना हो गया, एक दो साल से ऐसे पड़ा है बाइक के अंदर ही।
हाँ, अच्छा
मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ इसको, क्योंकि इसमें पानी बैठ जाएगा फिर दिक्कत हो जाएगी।
अच्छा, हाँ ये भीग जाएगी ज़्यादा।
अब हम कौन सा फैशन शो में जा रहे हैं वहाँ।
हाँ हाँ हाँ, ये आप ऐसे पकड़ना ज़रा, जरा मैं पहन के तो दिखाऊं कैसे लग रहा है।
हम्म
मैंने पहली बार पहन रही हूँ रेनकोट, मैंने कभी पहना नहीं। टोपी भी है इसमें,
एक आपको टोपी तो ला, लाना भूल गया मैं।
चलो कोई बात नहीं।
ये हमने पहन लिया रेनकोट।
ये पूरा पैक कर दो, आप भिगोगे नहीं, नीचे तक नहीं भिगोगे।
पैक कैसे? चेन है ना इसमें।
हाँ हाँ चेन है।
ये हम हो गए पैक।
हाँ अब हम भीगेंगे नहीं।
अब हम बिल्कुल नहीं भीगेंगे इस बारिश में। थोड़े बहुत बाल गीले हो जाएंगे पर इतना चलता है। पहनाना कैप
कैप
बांध दो, पीछे से बांध दो।
पानो कैसे इसको, एक मिनट इसमें वो लगा लेते
और ये हम हो रहे पैक बिल्कुल, कि मेरे बाल ना भीगे, मैं बीमार ना पड़ूं, क्योंकि कल मेहंदी हल्दी है और परसों है शादी।
हैं। एक चीज़ होता है कि दूसरों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके जा रहा हूँ मैं। <laughs>
हाँ बड़ा कूल लग रहा है लेकिन ये
ये देखो पीछे से दिखा देता हूँ मैंने कैसे उसको अटैच कर दिया।
ये हाँ
पूरे सरदार लग रहे हो।
चलो अब जल्दी से चलते। आपको लेकिन पहाड़ों में बहुत ही ज़्यादा सेफ ड्राइव करना है, क्योंकि यहाँ के रास्ते जो होते हैं वो उबड़ खाबड़ होते हैं। कहीं पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, कहीं पे कुछ हो रहा है, तो आपको बहुत ज़्यादा सेफ ड्राइव करना है।
कहीं पे फिसलन है, पत्थर गिरने का डर रहता है बारिश में।
हाँ, और बारिश में तो थोड़ा फिसलन भी होती है, इसीलिए बहुत संभल के आपको ड्राइव करना है जब भी आप पहाड़ों पे ड्राइव के लिए निकले। और यहाँ पे कोहरा, ओ my God,
आगे मुझे दिखेगा हमें।
रास्ता भी नहीं दिख रहा हमें। लेकिन प्रकाश भाई लोकल है यहाँ के, चलाते रहते हैं बाइक, यहीं पे रहते हैं Uttarakhand में, तो उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है राइड करने का। और मैं कैसी लग रही हूँ, मेरा लुक कैसा लग रहा है आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है, ठीक है। अरे मेरी टोपी उड़ रही है,
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं,
ये उड़ना जाए बिल्कुल।
उठे क्यों नहीं हो? हम पीछे से वो कर रखे मैंने लॉक।
भाई निकल गई।
छोड़ो रे।
और पहाड़ों के ये खूबसूरत नज़ारे हम कैसे मिस कर सकते हैं, तो हमने ली बहुत सारी क्लिप्स आपको ये खूबसूरत नज़ारे दिखाने के लिए। सो, अब सिर्फ दो किलोमीटर दूर है chamba market, और सबसे अच्छी बात यह है कि हम chamba tunnel से गुजर के मार्केट में जाएंगे। और ये chamba tunnel, इसके अं, अंदर जाने वाले हम। ये कितने साल पहले बना था भाई?
अभी बना दो साल पहले।
दो साल पहले। So let's start. Information के लिए मैं आपको बता दूं कि ये सुरंग Uttarakhand की सबसे लंबी सुरंग है, चार सौ चालीस मीटर लंबी टनल, और सुरंग के ऊपर बसा हुआ है पूरा chamba शहर। साथ ही ये टनल चारधाम परियोजना से जुड़ी हुई है, तो यात्रा के दौरान chamba में होने वाली भीड़ को कंट्रोल करने में आसानी हुई है इस सुरंग से, यानी कि ट्रैफिक को कम किया गया है और यात्रियों को सुविधा हुई है।
Oh my God,
कोई बात नहीं, दो
क्या बारिश हो रही है
देखो कपड़े भीगे पूरे जैकेट से पानी निकल रहा है,
और हम बुरी तरह भीग चुके हैं, बोला भी नहीं जा रहा सच में।
लिप्स लॉक हो गए ठंड से।
बहुत ठंड लग रहा है। हाँ सुन्न हो गए हम, सुन्न।
हम जाएंगे chamba के फेमस उसमें होटल में चाय पीने, सत्कार।
हाँ चाय पिला दो भाई।
और चाय के हल्का फुल्का स्नैक्स खाएंगे।
आ,
तो हमारे हो गए हाथ
सुन्न हो चुके हैं एकदम हाथ, मेरा तो मुंह भी सुन्न हो गया, बोला ही नहीं जा रहा। आ, पूरे भीग चुके हैं हम पूरे।
ये chamba मार्केट आ गया।
ये
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं
आ गए हम मार्केट
है। हाँ पहुंचने वाले हैं,
पहुंचने वाले। कितने कितने मिनट लगेंगे अब?
ये तो मार्केट आ गया।
हाँ मार्केट आ ही गए हम बस। मुंह में से धुआं निकल रहा है।
हाँ
हम आ चुके हैं chamba में भैया की शॉप पर। भैया आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रविंद्र सिंह तड़ियाले जी।
हाँ जी, तो भैया दिखाएंगे प्रकाश भाई को अच्छी अच्छी पैंट।
हाँ कपड़े में दिखाना बस, कपड़े नया से लूँ मैंने।
हाँ <laughs>
चेक को दिखा दें।
हम थोड़ी सी शॉपिंग करेंगे, उसके बाद आपको मार्केट एक्सप्लोर कराएंगे। भैया चैनल सब्सक्राइब कर लिया?
नहीं कर देंगे, अभी कर देंगे।
हाँ <laughs> उन भैया ने कर लिया, आप भी कर लीजिएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमें कर...
हाँ आपके आपके चैनल का नाम क्या है? गढ़वाली रीति रिवाज। ठीक है। नमस्ते भैया जी, और कुछ बताइए।
नमस्ते जी। बस chamba में जी हमारी दुकान, हमारी दुकान होगी जी ग्यारह बारह साल हो गई जी।
आपकी दुकान chamba में है, कितने साल से आपकी दुकान? ग्यारह बारह साल।
हाँ जी।
अच्छा, काफी अच्छा आपके पास।
ये तड़ियाल गारमेंट से ब्लॉक रोड chamba tehri Garhwal में, chamba में
हाँ जी, क्या है आपकी शॉप का नाम?
ये तड़ियाल गारमेंट्स जी।
अच्छा चलिए एक बार मैं आपकी पूरी शॉप को दिखा देती हूँ।
शाहिद कपूर भी यहाँ कपड़े लेने आए थे।
आए थे
आए रे <laughs> डोका मारना, डोका मारना तो है।
यहाँ मीटर चालू बत्ती गुल की शूटिंग हुई थी।
की शूटिंग हुई थी chamba market में।
हाँ, chamba में हुई थी, नेटरी में।
हाँ, और कपड़े लेने शाहिद कपूर यहीं आए थे इसी वाली शॉप पे।
शाहिद कपूर यही है।
बाहर हो रही है बहुत ज्यादा बारिश।
सो, हम आए इस रेस्टोरेंट में, यहाँ पे हमने ऑर्डर किया एक पिज़्ज़ा। ये है रेस्टोरेंट,
वो नहीं है कि उसमें
यहाँ पे चल रही है चाय।
चाय अच्छी हो रही।
हम्म अभी हम चाय पियेंगे, पिज़्ज़ा खाएंगे और उसके बाद हम निकलेंगे यहाँ से।
निकलेंगे हम tehri Dam चले।
हाँ
आज पहली बार उसका एक्सपीरियंस हो गया, डैम के ऊपर चलेंगे।
हाँ, ये आ गया हमारा पिज़्ज़ा, chamba का पिज़्ज़ा।
पहाड़ी पिज्जा।
लो ना भाई, स्लाइस उठाओ।
हाँ लो
यहाँ पे हम लेने आए रेनकोट।
कितने वाला है?
अभी यहाँ आगे से ये बटन होगा इस इस पे इस पे ये कैसे इधर से इसी पे टोपी पे टोपी पे हाँ
अच्छा टोपी पे
जादू बन गई मैं।
केयर
ज्यादा आ गई वो पॉलीथीन लगाओगे
पन्नी ये उड़ेगी तो नहीं?
उड़ेगा नहीं ना ना थोड़ा ढीला है ना तो पानी जा सकता है।
उड़ेगी। हाँ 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 हाँ, ये रही पिन्नी, ये रही, ये रही, लगा दो।
वो लगा अब ये आएगी
नहीं ठीक है बना
हम्म कन बन हम्म
हैं क्या होगा अब इसको इधर करना तुमने वहां से प्लास्टिक निकालना, इसको इधर क्यों निकालना था?
चल में
तब वहाँ तो मनो ये पानी का थोड़ा था पानी
क्या हो रहा है?
ना,
हाँ यार ठीक है, ट्रांसफर हेलमेट से
ये ट्रांसफर हो गया ना
सही दिमाग लगाया भाई ने।
मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा।
इसको, ये पकड़ो, रुको, रुको, इसको ऐसे पकड़ेगा आप बस, ये इससे चेहरे पे पानी जाएगा ना।
ना अंदर से पहले इसको
अच्छा,
हाँ इसलिए कर रहा था मैं।
नहीं सही में लग रहा, मैचिंग मैचिंग अच्छा लग रहा है।
बस
ओ
पर मुझे कुछ दिख।
रुको रुको रुको, दिखेगा दिखेगा।
ना की जगह प्लास्टिक फाड़ दो।
हाँ
बस
अब जैसी बारिश लगेगी वैसे तो डाउन कर देना बस
हाँ ठीक है ठीक है ठीक है।
यार वहां जाना था उनके यहाँ, विक्रम भाई के यहाँ,
ये।
गया
पवार जी क्या
बारिश बारिश होगी, डाउन कर।
हाँ चेहरा नहीं भीगेगा ना, बॉडी भीगनी चाहिए नहीं तो बुखार पकड़ेगा।
हाँ ठीक है ठीक है, बढ़िया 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 बढ़िया। अच्छा लग रहा है ना मेरा कलर, अच्छा लग रहा है।
थोड़ा बहुत
बढ़िया कलर है वो।
कलर अच्छा लग रहा है।
हाँ
अच्छा यूनिक कलर है।
ये है मेरा छाता, बारिश हो रही है, ये मैंने पूरा रेनकोट पहन लिया है और मैं बना रही हूँ chamba market की वीडियो।
पूरा जान का नहीं
यहाँ पे हो रही है बारिश बहुत तेज, तो वीडियो मुझे छाता लेकर बनानी पड़ रही है। ये पूरा chamba market है। यहाँ पे आपको हर तरीके की शॉप दिखेगी, जूते, चप्पल, कपड़े, रजाई, गद्दे। ये साड़ी की शॉप, ये ज्वेलरी की शॉप, यहाँ पे सब्जी की दुकान, पूजा भंडार, पूजा का सारा सामान। यहाँ पे ये मिठाई की दुकान।
मेरे बच्चे क्या चाहिए तो वही दूंगा।
मैं ना YouTube पर वीडियो बनाती हूँ, मैं YouTube पर वीडियोस बनाती हूँ जगह जगह की।
हैं? हाँ, अच्छा,
तो chamba market में घूमने के लिए आई थी, उसकी वीडियो बना रही हूँ मार्केट की, दिल्ली से।
कहाँ से कहाँ से आए बेटी? दिल्ली से आए, ठीक है ठीक है, बढ़िया।
हाँ जी, तो मैं आपकी शॉप अच्छी लगी मुझे, तो मैं अंदर आ गई दिखाने के लिए।
अच्छा,
शॉल्स वगैरह है ना आपके पास?
हाँ,
दुकान का नाम क्या है आपकी?
कल्याण चलाता हूँ।
जी ठीक है, नमस्ते अंकल जी।
ठीक है बेटे, ठीक है मेरे बच्चे, ठीक।
हाँ जी नमस्ते अंकल जी, आपकी shop का नाम क्या है?
Hello, Ramola shoe gallery.
जी, और बहुत ही प्यारी शॉप है अंकल जी की, हर तरीके के शूज वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Thank you uncle ji छाते के लिए।
Thank you.
और ये चले हम मार्केट एक्सप्लोर कर रहे हैं।
चलो ऐसा रखो।
सो finally अब हम आपको एक्सप्लोर कराएंगे chamba market, जो कि Uttarakhand का बहुत ही फेमस मार्केट है। Chamba Uttarakhand के tehri Garhwal में बसा हुआ है और साथ ही Uttarakhand का सबसे लोकप्रिय हिल स्टेशन है। इस chamba market में आपको रुकने के लिए कई सारे होटल्स, गेस्ट हाउस आसानी से मिल जाएंगे।
वो नहीं आगे वो चल रही, अरे पीछे से पीछे से सर्वेंट चल रहा।
अंकल जी चश्मा। अरे नहीं भाई। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे चल के है chamba का बस स्टैंड, जहां से आपको मिलेंगी गाड़ियां। इंफॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता दूं कि अब chamba भी एक मेन टूरिस्ट जगह बन चुकी है, क्योंकि इस शहर से Mussoorie भी लगभग पचास से पचपन किलोमीटर दूर है। साथ ही आप Dhanaulti भी कवर कर सकते हैं, जहां पे आप इको पार्क और Surkanda Devi Mandir जा सकते हैं। साथ ही Kanatal भी पास में है, तो वहां भी जाके एक्सप्लोर कर सकते हैं। और न्यू टेरी और tehri Dam, ये सारी चीज़ें आसपास है chamba के, तो ये सारी चीज़ें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं ईजिली। तो इस वीडियो में आपने देखा कि हमने इछोनी टू chamba कैसे ट्रैवल किया, chamba market आपको एक्सप्लोर कराया, chamba tunnel आपको दिखाई। नेक्स्ट वाले व्लॉग में आप देखेंगे Koti colony, Tehri dam bridge, Dobra Chanti bridge, Tehri dam, ये सारी चीजें हम आपको जल्दी एक्सप्लोर कराएंगे नेक्स्ट वाले व्लॉग में। ये पालकी जा रही है ना, इसमें दूल्हा बैठता है पालकी में, हमारा कुल्ली भी बैठेगा।
पालकी जा रही है। हाँ अरे आज के दिन बहुत शादी है ना, इसलिए बारिश हो रही है। पता नहीं कितने लोगों ने वो खाया होगा जले हुए चावल। हाँ और यहाँ से लगती है, ये है आपका बद्रीनाथ केदारनाथ, आपका दिल्ली ऋषिकेश हरिद्वार।
अच्छा, बद्रीनाथ केदारनाथ इस वाले रास्ते से जाते हैं ना?
हाँ
हाँ, बद्रीनाथ जो है वो यहाँ से तीन सौ पचास किलोमीटर है और केदारनाथ दो सौ पिचासी किलोमीटर।
नीचे से भी जाते हैं डैम से, जहाँ से हम जाएंगे।
तो इस तेज़ बारिश में एक्सप्लोर किया हमने ये chamba market और आप देख रहे हैं किस तरीके से छाता लेके रेनकोट पहन के हम इस मार्केट को एक्सप्लोर कर रहे हैं, मार्केट में घूम रहे हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आपको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियोज़ को बनाने में, उनको एडिट करने में। और नेक्स्ट वाला व्लॉग आप देखेंगे tehri Dam वगैरह का, उससे जो नेक्स्ट होगा उसके बाद जो होगी शादी की वीडियोज़ आप देखने वाले हैं, जैसे कि कीर्तन, हल्दी, मेहंदी, शादी, रिसेप्शन, बहुत सारे व्लॉग्स हैं आने के लिए। और सारे व्लॉग्स में आपको मज़ा बहुत ज़्यादा आने वाला है, क्योंकि आप देखने वाले हैं आगे व्लॉग्स में Pahadi Shadi. सो, अगर आपने भी हमारी तरह tehri Garhwal का ये फेमस chamba market एक्सप्लोर किया है तो आपको ये मार्केट कैसा लगा, आपको कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करना है। एंड लास्ट अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ यहाँ का बहुत ही प्रसिद्ध चौराहा जिसका नाम है gabbar singh chowk.
ये रोड कहाँ जाता है?
ये है सत्कार रेस्टोरेंट, chamba का फेमस रेस्टोरेंट है ये। तो भाई होटल है, चाय फेमस चाय मिलती है यहाँ।
हैं?
क्या बोलते हैं, मैंने तो कभी पी नहीं यहाँ की चाय, लेकिन बोलते हैं लोग यहाँ सबसे खतरनाक वाली चाय मिलती है chamba की।
अच्छा
chamba क्या पूरे यहाँ की टिहरी की।
अच्छा,
भीड़ रहता है, क्राउड काफी रहता है यहाँ। ये है छोटा सा ही है।
ये फेमस रेस्टोरेंट यहाँ का सत्कार रेस्टोरेंट। सुना है भैया बहुत फेमस चाय आपकी।
सर जैसा भी है ठीक है बस। चलिए आओ चलिए। अच्छा आप क्या देंगे?
बस भैया हम वीडियो के लिए आए हैं थोड़ा सा आपकी।
चाय पिलाएंगे आपको तब, जब आ गए तो चाय तो पिलानी पड़ेगी ना, चाय तो पता चलेगा ना आपको कि अच्छी है कि खराब है, हैं?
हाँ जी जी
अब बोले थोड़ी होता है, ट्रस्ट करने से होगा ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप बात कीजिए, बैठो आप,
हाँ जी
जैसी बनी हुई मैं वैसी दे दूंगा आपको, है ना, मैं आपके लिए अलग नहीं बनाऊंगा, हैं?
जी बिल्कुल। नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल।
तभी पता लगेगा ना कि मैं कैसे बना रहा हूँ सबके लिए, है ना।
हाँ जी। आपकी दो, अच्छा रेस्टोरेंट का नाम है सत्कार रेस्टोरेंट। कितना पुराना है भैया ये?
ये तो नाइन्टी वन का है
नाइन्टी वन से है।
कमला।
एवरेज। ये भैया क्या कर रहे हैं? फ्राइड पराठा बना रहे हैं।
भाई भटूरा बना रहे भटूरा।
अच्छा भटूरा।
चाय बैठो आप, चाय पिलाते हैं आपको।
हाँ जी हाँ जी,
ये लीजिए आप।
Thank you भैया जी, thank you.
आप विक्की एक चाय मुझे देना भाई साहब।
ये भैया ने बनाई हमारे लिए स्पेशल चाय। हाँ जी हाँ जी। ये है भुट्टी हुई मिर्च।
गरम गरम है।
कैसे हैं? चाय कैसी है?
मिलने फूड
हाँ
चाय बहुत अच्छी होती है, काफी यूनिक टेस्ट लग रहा ना।
टेस्टी है। और पकौड़े
मैं पहली बार पी रहा हूँ, पहली बार पी रहा हूँ।
पहली बार। अब यहीं पे आके पीनी है आपको चाय हमेशा सत्कार पे।
मैं आता तो हूँ लेकिन यहाँ पे परांठे खाता, लेकिन चाय कभी नहीं पी मैंने यहाँ पे। ये फर्स्ट टाइम है मेरा।
अच्छा अच्छा।
देखिए देखिए क्या नाम?
ये भैया का कार्ड। और chamba market अगर आप जब भी आए यहाँ से गुजरकर सत्कार रेस्टोरेंट पे आपको आना है, चाय पकौड़े खाने हैं और एंजॉय करना है इनका टेस्टी टेस्टी स्टफ। ठीक है भैया, नमस्ते, thank you.
ठीक है, आ जाओ आ जाओ।
ये क्या चौक है?
ये है gabbar singh chowk, मेन चौक chamba का।
अच्छा, मतलब जाना माना चौक है।
हाँ, यहाँ से आपका Mussoorie के लिए जाता है रास्ता, ऊपर के लिए ये Mussoorie के लिए जा रहा है, और ये आपका Kamand के लिए।
ये Kamand के लिए जा रहा है और ये Mussoorie के लिए जा रहा है।
हम्म और ये भले मैं घूम के।
सो, आज के व्लॉग में सिर्फ इतना ही। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा हो तो आपको पता है आपको क्या करना है, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।